Hello everyone, welcome back to my channel learn with Ruchi. आज मैं आप लोगों को 2 digit नंबर्स की Square trick सिखाने वाली हूँ। जिन्हें भी आज तक ये ट्रिक समझ नहीं आई है तो डेफिनेटली आज ये ट्रिक आपको समझ आ ही जाएगी, राइट? क्योंकि ये ट्रिक है ही इतनी इंटरेस्टिंग। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगी कि जो सिंगल डिजिट नंबर्स हैं 1 से लेके 9 तक, इनका स्क्वायर आपको ओरली आना ही चाहिए एंड I think आपको आता ही होगा, जो कि बहुत सिंपल होता है। जैसे कि 1 स्क्वायर का 1, 2 स्क्वायर का 4, 3 स्क्वायर का 9, ऐसे 9 स्क्वायर का 81। तो ये आपको ओरली आना ही चाहिए, राइट? ठीक है, आज हम लोग सीखेंगे, अ, 2 digit square trick, जैसे कि 10 से लेके 99 तक के नंबर्स की ये, अ, ये, अ, जो ट्रिक है इतने नंबर्स तक अप्लाई होगी और सेम तरीके से अप्लाई होगी, ठीक है। तो अब हम लोग अपना फर्स्ट सम करते हैं आज का। तो हम लोग कोई भी नंबर ले लेते हैं, से, अ, मैंने ले लिया नंबर 54, ठीक है। अब 54 का हमें स्क्वायर निकालना है। वैसे हम मेथड से करेंगे सिंपली 54 इंटू 54 तो बहुत बड़ा हो जाता है, ठीक है ना, टाइम भी बहुत लगता है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, ट्रिक का यूज़ करेंगे। ट्रिक का यूज़ करने के लिए देखिए 4 आप ब्लैंक्स डाल लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे 2 ब्लैंक्स में लिखिए 5 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर कितना है, 25, 25 लिख दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, 4, तो 4 का स्क्वायर, ये वाले 2 ब्लैंक्स में 4 का स्क्वायर लिख दीजिए, कित-, कितना आया 16, ठीक है। उसके बाद आपको सेकंड स्टेप में क्या करना है, 5 और 4 को मल्टीप्लाई कीजिए और फिर मल्टीप्लाई कीजिए इस ऊपर वाले नंबर से 2 से, तो कितना आएगा, 5 4 ज़ा 20 एंड 20 2 ज़ा 40, ठीक है। तो 40 आपको अब यहाँ पे जो 4 डिजिट्स आई हैं, राइट साइड की एक डिजिट छोड़ दीजिए, राइट साइड की डिजिट हमेशा छोड़नी है और 40 क्या है, 40 आप इधर लिख दीजिए। अब ये नंबर्स को ऐड कर दीजिए, 6 का 6, 1 प्लस 0 1, 5 प्लस 4 9 एंड 2 का 2, ये हमारा आंसर हो गया, राइट। तो ये बहुत ही सिंपल था, ठीक है। चलिए अब दूसरा सम करते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ आ जाए। तो हम दूसरा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, 37 का स्क्वायर, ठीक है। अब अगेन 4 ब्लैंक्स डाल लीजिए, ये सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए, अ, डाल रही हूँ ब्लैंक्स, आपको जब आ जाएगी ट्रिक आप बस डायरेक्टली आंसर लिख सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे आएगा 3 3 ज़ा 9, 3 का स्क्वायर क्या होता है 9। तो अगर मैं यहाँ पे 9 लिखती हूँ तो ये ब्लैंक खाली छूट गया, तो हम क्या करते हैं यहाँ 0 डाल देते हैं, तो अभी कितना बन गया 90। तो 90 तो नहीं है ना ये आंसर, यहाँ पे क्या है 9। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें नाइन ज़ीरो नहीं लिखना है, हमें लिखना है ज़ीरो नाइन। तो ज़ीरो नाइन मतलब नाइन, अगर आप नाइन पहले लिखेंगे ज़ीरो बाद में लिखेंगे तो वो नाइन्टी हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने ये वाला नंबर लिया थर्टी सेवन, ताकि मैं आपको ये बात समझा सकूं कि जैसे थ्री थ्री ज़ा नाइन था तो नाइन हम यहाँ लिखेंगे, ज़ीरो आगे लगाएंगे, ठीक है, इसके पहले। अब सेवन का स्क्वायर लिख दीजिए, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। देखिए अब अगेन वही वाला three into seven, three seven ज़ा ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी टू, तो फोर्टी टू यहाँ लिखेंगे क्योंकि एक ब्लैंक राइट से हमें छोड़ना है एम्प्टी। अब इसको ऐड कर दीजिए, नाइन का nine, four plus two six, nine plus four thirteen, और ये वन ऊपर गया, वन प्लस ज़ीरो वन, तो आंसर इज वन थ्री सिक्स नाइन, ठीक है। तो एक सम हम और कर लेते हैं लास्ट का। तो देखिए आपने थंबनेल पे देखा होगा कि मैंने लिखा है universal square trick for two digit numbers. तो यूनिवर्सल का मतलब ये है कि ये ट्रिक जो है सभी 2 डिजिट नंबर्स के लिए सेम तरीके से अप्लाई होगी, कोई भी रूल्स डिफरेंट नहीं है कि आप ये नंबर आएगा तो ऐसे कर लेना, ये नंबर आएगा तो ऐसे कर लेना, ऐसा नहीं है, सभी के लिए सेम तरीके से आपको करना है, ठीक है। तो थर्ड नंबर है सेवेंटी टू का स्क्वायर अब हम निकालेंगे, ठीक है, वन टू थ्री फोर। ये सिर्फ आपको प्रैक्टिस के लिए, आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट आंसर लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए सेवन, सेवन का स्क्वायर क्या होता है फोर्टी नाइन। अब टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर क्या होता है फोर। अब मान लीजिए अब फोर इधर लिख दिया तो यहाँ पे ये ब्लैंक खाली रह गया, तो इसमें क्या लिखेंगे ज़ीरो, बट ये हमारा गलत हो जाएगा, राइट, क्योंकि ये फोर ज़ीरो तो फोर्टी बन गया। हमें क्या करना है, अभी मैंने आपको पहले बताया था कि अगर सिंगल डिजिट आ रहा है तो हम फोर इधर लिखेंगे और ज़ीरो आगे लगाएंगे। तो अब ये क्या बना फोर, पहले क्या बनना था फोर्टी, ठीक है, तो हमें ज़ीरो आगे लिखना है, इसीलिए मैंने ये नंबर लिया सेवेंटी टू। अब अगेन वही सेवन इंटू टू, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, और फोर्टीन को इस वाले टू से मल्टीप्लाई तो आ जाएगा ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट यहाँ लिखा, एक जो यहाँ पर की डिजिट है ये हमें छोड़नी है, उसके बाद बस ये ऐड कर दीजिए four eight nine plus two eleven और ये आ गया फाइव, तो फाइव वन एट फोर इसका आंसर है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बोलना चाहूँगी कि देखिए जैसे हमने ये मल्टीप्लाई किया था सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, तो एक यहाँ पर का तो हमने छोड़ा डिजिट, ठीक है, उसके बाद हमने लिख दिया ट्वेंटी एट। लेकिन अगर यहाँ पे थ्री डिजिट नंबर होता, मान लीजिए यहाँ पे थ्री ट्वेंटी एट आ रहा होता, तो आप थ्री ट्वेंटी एट कैसे लिखते, three two eight, three twenty eight ऐसे लिख देते। बस ये रूल है कि ये वाली डिजिट हमेशा हमें छोड़नी ही है, राइट। तो होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और Square trick आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा एंड वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो thank you very much, take care, bye.